आऱ इसád का स्पोसुएं परिकेटन C객टमें को सौन करते है own shows आपन पॉसीट सॉरूreiben को सौन करते हैं क्याक थाउ GIS थे क्रिकेटों में आपकॉद डूसे पॉरसरें की दुप इंपकॉत Почему कर केट आप है मतलब एक wicket लेने के लिए वो 12.4 runs देता है लास्ट मैच में वो 5 wicket लेता है और 26 runs देता है जिसकी वज़े से क्या होता है कि जो उसका balling average है वो 0.4 से degrees कर जाता है मतलब बहतर हो जाता है वो question में हमसे पूछ रहा है कि last match तक large match से पहले उसने कितने total wickets लिए यह हमसे question में पूछ रहा है तो अगर हम यह माल लेते हैं कि last match से पहले उसने total wickets लिए है वो x है total wickets लिए है वो x है तो हमें अगर total run last match से पहले पता करना हो कि कितना होगा तो वो हम कैसे निकाल सकते है total run उसने कितने दिया होंगे last match से पहले तक वो हो जाएगा 12.4 into x ये कितने के बराबर हो जाएगा 12.4 x और ये 12.4 x क्या है ये हमें पता चल गया कि उसने x wicket लेने के लिए 12.4 x runs दिया होंगे last match की scene क्या है कि last match में उसने 5 wicket दिया तो अब जो पहले wicket x था उसमें 5 जुड़ गया तो वो 5 x 5 plus x हो गया ठीक है और कितने run दिये उसने 26 run दिये it means अगर ये 26 हम यहाँ add कर दें तो ये क्या value हो जाएगी 12.4 x plus 26 ये क्या हो गया ये last match तक मतलब last match भी इसमें include गया अभी तक इसने total इतने run दिये है और क्या उसका average मतलब उसने कितने total wicket लिए अभी तक x plus 5 कितने के average से तो वो है आपका 12.4 तो पहले average था ठीक है लेकिन question में दे रखा है कि average decrease कर जाता है इस performance के बाद कितने से decrease करता 0.4 से minus कर देंगे तो value आजाएगी 12 तो इतना wicket लिया उसने 12 के average से ठीक है तो अब हम देख लेते हैं यहां से भी हम total run निकाल सकते हैं कि last match जब उसने खेल लिया तो उसने कितना run दिया वो कितने के बराबर हो जाएगा जो ये total run आया है उसके बराबर हो जाएगा आए एक्वेट कर देते हैं 12.4 x plus 26 ये कितने के बराबर हो जाएगा ये total run हो गया ये कितने के बराबर हो गया x plus 5 जो उसने wicket लिया है और 12 जो उसका नया average हो गया है उसके multiplication के बराबर x के लिए solve कर लेते हैं यहां value आजाएगी 12.4 x plus 26 ये कितने के बराबर हो जाएगा 12 x plus 60 12 x इस साइड जाएगा तो value आएगी .4 x ये 26 इस साइड आएगा तो value आजाएगा तो value आजाएगी पाता है 85 तो अभी तक मतलब last match तक उसने जो wickets लिये हैं वो हमने क्या माना था शुरू में x माना था और x की value कितनी आ रही 85 इट मीन्स जो option 4 है इस question का सही answer है